आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, यहाँ क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि in unit vector notation what is the torque about the origin on a particle located at coordinate दे रखा है आपका जीरो माइनस का four and three metre. If that torque is due to part A है क्वेश्चन का, force F one with component x component दे रखा है टू न्यूटन, वाई कंपोनेंट और जेड कंपोनेंट जीरो है। बी पार्ट में जो आपका कंपोनेंट दे रखा है फोर्स का that is zero, two newton and four newton. Okay, तो दो पार्ट्स हैं, अलग अलग सॉल्व करेंगे अपन इसको, ठीक है। सबसे पहले फर्स्ट पार्ट के लिए सॉल्व करते हैं, ए पार्ट के लिए। ओके, तो जो हमारा पोजीशन वेक्टर हमारा हो जाएगा, पोजीशन वेक्टर हमारा क्या होगा, पोजीशन वेक्टर आपका जो है दैट इज, uh, आपका बोल रखा है रेफरेंस के तौर पे origin ले रखा है, ठीक है। तो यदि मैं एक्स का पोजीशन वेक्टर देखूंगा तो एक्स जो हमारा हो जाएगा that is ये जीरो है और ये origin है, तो एक्स में तो आपका कोई नहीं होगा, तो एक्स में जो आपका कंपोनेंट होगा that will be zero. Y coordinate देखें तो ये आपका माइनस का फोर है और ये origin है, तो आपका हो जाएगा माइनस का फोर ऑफ जे कैप, और ये थ्री है और origin है तो प्लस का हो जाएगा three of J cap. Okay, so this is the position vector. Okay, and A part के लिए जो फोर्स वेक्टर हमारा दे रखा है इसका एक्स कंपोनेंट हमारा है टू, तो we can say two I cap, Y और जेड जीरो है। तो यदि मैं बात करूंगा कि टॉर्क निकालने के लिए, तो टॉर्क जो हमारा होता है that is equal to what, torque जो हमारा होता है that is R cross F होता है, ठीक है, cross product of position and force vector. तो सिंपली अगर हम लोग वेक्टर, हम लोग यहाँ पे क्या करें कि इस वेक्टर को डिटर्मिनेंट मेथड से सॉल्व करें, तो डिटर्मिनेंट मेथड में क्या होगा कि सबसे पहले आई जे और के कैप को राइट डाउन कर लेंगे, ठीक है। So I J, I cap, J cap and K cap. R vector जो हमारा है that is आई में जीरो है, वाई में आपका माइनस का फोर है और के में थ्री है, इसका एक्स में टू है, बाकी सब में जीरो है। ओके, तो इसको जब सॉल्व कर लेंगे तो आई के लिए अगर मैं बात करूं तो आई के लिए इसका मल्टीपल मल्टीप्लिकेशन इससे और इसका इससे, तो ये आपका जीरो हो जाएगा, माइनस का जे कैप, फिर इसके इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो दैट इज जीरो, माइनस इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो इट विल बी माइनस का six and plus K cap. Okay, तो के कैप में हमारा जो आएगा that will be equal to what, तो वो आपका बराबर आ जाएगा, ये जीरो का जीरो हो जाएगा और ये आपका आ जाएगा एट, तो हो जाएगा जीरो और प्लस का आ जाएगा एट। ओके, तो यहाँ से अगर देखें तो जो हमारा टॉर्क आ गया that is equal to six J cap और प्लस का एट के कैप, ठीक है। So this is the part number first. Okay, and अब बी पार्ट के लिए बात करेंगे तो बी पार्ट में हमारा क्या होगा कि पोजीशन वेक्टर तो हमारा वही है, बस फोर्स वेक्टर चेंज कर गया, तो आपका हो जाएगा माइनस का फोर जे कैप प्लस का थ्री ऑफ जे कैप और जो हमारा फोर्स वेक्टर है दैट इज़ एक्स में ज़ीरो है, वाई और जेड में आपका वैल्यू दे रखा है, ठीक है। तो इसमें जो फोर्स वेक्टर है एक्स में तो आपका ज़ीरो है, वाई में जो है that is two of J cap और प्लस जेड में जो हमारा है that is four of K cap. Okay, so this is the, this is in the, uh, uh, Y ये जेड डायरेक्शन, ठीक है, this is force vector. Okay, अब फिर से सेम कॉन्सेप्ट टॉर्क निकालेंगे। टॉर्क हमारा that is equal to R cross F करेंगे, तो फिर से हम लोग यहाँ पे डिटर्मिनेंट मेथड से सॉल्व कर लेंगे। ओके, तो again we are going to solve with determinant method. तो आपका हो जाएगा आई कैप प्लस का हो जाएगा जे कैप और प्लस का साथ में जाएगा के कैप। अब इसके लिए अगर मैं बात करूँ तो आर जो है दैट इज़ ये आई में तो ज़ीरो है, एक्स में ज़ीरो है और वाई में मेरा माइनस का फोर है और एक्चुअली यहाँ पे के कैप है। ओके, तो ये आपका हो जाएगा थ्री के कैप। ओके, और यहाँ पे आपका क्या आएगा दैट इज़ ज़ीरो, साथ में आएगा टू एंड साथ में आ जाएगा फोर। ओके, तो इसको जस्ट सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो यहाँ से जो हमारा आ जाएगा that is equal to what, ये आपका आ जाएगा आई कैप और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का सिक्सटीन और इन दोनों को करेंगे तो माइनस का सिक्स, माइनस का जे कैप, इसका इससे मल्टीप्लाई, इसका इससे मल्टीप्लाई जीरो, प्लस का के कैप, इसका इससे और इसका इससे, it is also going to be equal to zero. Okay, तो आफ्टर ऑल जिसको सॉल्व करेंगे तो जो हमारा टॉर्क आ जाएगा that is equal to minus का twenty two I cap. Okay, so this will be our final answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।